हेलो गाइस, सो आज के इस वीडियो में हम बेसिकली बात करने वाले हैं Wireless Mic के कुछ डिटेल्स रिव्यू के बारे में।
अच्छा।
गाइस, मुझे आप सभी की तरफ से कई सारी ऐसी कमेंट्स आ रही है कि हम इसे कौन से मोबाइल में यूज कर सकते हैं, हमें इसे कैसे यूज करना है, इसके लिए ओटीजी कैसे चालू करना है, ये कौन से कौन से मोबाइल में हम यूज कर सकते हैं, कितना टाइम चार्जिंग रहेगा। गाइस, ऐसे कई सारे क्वेश्चन जो है मुझे बार बार देखने को मिलते हैं अपने कमेंट बॉक्स में। तो इन सभी कमेंट्स के लिए और आप सभी का जो कंफ्यूजन है उसे दूर करने के लिए आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पूरा डिटेल में कि हमें इसे कैसे यूज करना है और इसे यूज करने के लिए हमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट चाहिए।
क्या बात है।
तो अगर आप सही तरीके से यूज करना चाहते हो तो ये वीडियो को आप एंड तक देखिए और वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक कर सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ऐसी वीडियो देख सकते हैं। गाइस, तो सबसे ज्यादा मुझे एक ही क्वेश्चन आता है कि हम इसे कौन से मोबाइल में यूज कर सकते हैं, और कौन से मोबाइल में हम इसे यूज नहीं कर सकते हैं।
बात तो सही है। <laughs>
तो गाइस, मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि आप अपने किसी भी कंपनी के स्मार्टफोन के अंदर इसे यूज कर सकते हो, चाहे वो आईफोन हो या कोई भी एंड्रॉइड मोबाइल हो, सभी स्मार्टफोन में आप इसे यूज कर सकते हो। और इसे सभी स्मार्टफोन में यूज करने के लिए अलग-अलग जो इसकी कुछ डिवाइसेस मिल जाते हैं छोटे-छोटे, जो कि अभी ये मेरा स्मार्टफोन है वो सी पिन वाला पॉइंट है उसके अंदर, तो अभी सी पिन में लगा हुआ है, तो सी पिन में अभी मैं यूज कर रहा हूँ यहाँ पे। और अगर आपके पास कुछ इस तरीके का डिवाइस है, मतलब कि आप देख सकते हैं पुरानी जो चार्जिंग पॉइंट रहता था, तो अगर आपके पास ये वाला स्मार्टफोन है तो उसके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे पीछे की साइड में हमें सी पॉइंट मिल जाता है। यहाँ पे जो है सी पिन वाला पॉइंट आप लगा के इनको अपने स्मार्टफोन में सेट करके इसे यूज कर सकते हो। इसी तरीके से आप देख सकते हैं गाइस, अगर आपको आईफोन में भी यूज करना है तो उसके लिए भी हमें एक यहाँ पे अलग से डिवाइस मिल जाता है कुछ इस तरीके से। तो आईफोन में भी आप इसे जो है यूज कर सकते हो। लैपटॉप में भी यूज करना है या किसी पीसी में यूज करना है तो उसके लिए भी जो है आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से पूरा डिवाइस मिल जाता है। इसके पीछे भी आप देख सकते हैं यहाँ पे सी पिन वाला हमें पॉइंट मिल जाता है। आप इसे सेट करके अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में भी यूज कर सकते हो। गाइस, तो अभी बात करते हैं इसे यूज कैसे करना है। जैसे कि आप ये वाला जो डिवाइस है वो तो सेट कर लेते हो, उसके बाद जो है गाइस आपको अपने स्मार्टफोन के अंदर ओटीजी ऑप्शन चालू करना पड़ता है।
समझ रहे हो?
और जैसे आप ओटीजी वाला ऑप्शन ऑन कर लेते हो उसके बाद ही आपका जो ये डिवाइस है, ये जो, अ, माइक है वो उसके बाद ही जो है वो चालू होता है। जब तक आप अपने स्मार्टफोन के अंदर ओटीजी वाला ऑप्शन ऑन नहीं करते हो तब तक आपका माइक आप यूज नहीं कर सकते। तो स्मार्टफोन के अंदर पिन लगाने के बाद आपको सबसे पहले ओटीजी ऑप्शन चालू करना होगा। लेकिन गाइस फिर भी कई सारे व्यूअर्स का एक ही क्वेश्चन है कि सभी स्मार्टफोन के अंदर ओटीजी ऑप्शन नहीं मिल रहा है। तो गाइस मैं आप सभी को बता दूं कि सभी स्मार्टफोन के अंदर हमें ओटीजी का ऑप्शन नहीं मिलता है, लेकिन ओटीजी की तरह ही हमें अपने स्मार्टफोन के अंदर किसी और नाम से ये सेटिंग मिल जाता है। और इसे जो है आप अपने स्मार्टफोन के सेटिंग के अंदर या तो कुछ और नाम से आपको वहां पे ऑप्शन मिल जाता है और उसी ऑप्शन को ऑन करके आप इस माइक को यूज कर सकते हो। गाइस, कई लोगों का क्वेश्चन था कि इसके अंदर वॉइस कैसा रहता है और इसका वॉइस जो है इसका वॉल्यूम कैसा रहेगा। तो मैं आप सभी को बता दूं कि अगर ये माइक जो है मैं कुछ इस तरीके से यहाँ पे रखता हूँ तो इसका वॉइस अभी आप सुन सकते हैं, कुछ इस तरीके से आपको मिलेगा। और जैसे ही मैं इस माइक को कुछ इस तरीके से दूर लेके जाता हूँ तो ये जितना दूर रहेगा उसके हिसाब से इसके अंदर वॉइस बहुत ही कम आ सकता है। तो अगर आपको इसके अंदर एकदम क्लियर वॉइस चाहिए और वॉल्यूम वाला वॉइस चाहिए तो उसके लिए जो है आपको इस माइक को थोड़ा नजदीक लाके रिकॉर्ड करना है, तभी आपको एकदम क्लियर और वॉल्यूम के साथ वॉइस रिकॉर्ड मिल जाएगा। गाइस अभी बात करते हैं कि अगर आप इसे आउटडोर में शूट करते हो तो उसके लिए ये कैसा रहेगा। तो मैं आप सभी को बता दूं कि आउटडोर के लिए ये बेस्ट माइक रहेगा, क्योंकि गाइस आउटडोर में जो भी हम शूटिंग करते हैं वहां पे बहुत सारी नॉइस रहती है, एक्स्ट्रा वॉइस रहती है, तो वो वॉइस और एक्स्ट्रा जो नॉइस है उसे ये माइक जो पूरा कैंसिल करके हमें एकदम क्लियर और अच्छी सी वॉइस देता है। आउटडोर के लिए ये वाला माइक जो है ये आपके लिए बेस्ट रहेगा और इससे जो है आपको एकदम नॉइस कैंसिलेशन वाला रिकॉर्डिंग मिल जाता है। गाइस कई लोगों का क्वेश्चन है कि इसके अंदर बैटरी बैकअप कितना रहता है, हम इसे कितने टाइम तक यूज कर सकते हैं। तो बैटरी बैकअप की बात करें तो इसे जो है आप जैसे चार्ज कर लेते हो उसके बाद ये तीन से चार घंटा आप इसे जो है कंटिन्यू यूज कर सकते हो। लेकिन गाइस आपको जो है यहाँ पे एक चीज ध्यान में रखनी है कि आप जब भी कोई रिकॉर्डिंग चालू करते हो उससे पहले आपको इसे फुल चार्ज कर लेना है। कई बार जो है मुझे भी ऐसा होता है कि मैंने इसे जो है रिकॉर्ड कर लिया है, उसके बाद मैं इसे चार्ज नहीं करता हूं और फिर से मैं जो इसे दूसरे दिन डायरेक्ट रिकॉर्ड चालू कर देता हूं और तभी जो है चालू रिकॉर्डिंग में ये जो माइक है ये बंद हो जाता है बैटरी डाउन होने की वजह से। वहां पे जो है चालू वीडियो में वॉइस आना ही बंद हो जाती है। तो आपको जो है यहाँ पे चार्जिंग का थोड़ा बहुत ध्यान रखना पड़ता है। कहीं सभी बात करें इसके डिस्टेंस के बारे में कि हम इसे कितनी दूर से जो इसका वॉइस रिकॉर्ड कर सकते हैं। मान लीजिए कि अगर आपका कैमरा या अपना स्मार्टफोन जो है अगर 15 या 20 फीट तक दूर है तो वहां तक आपका जो वॉइस है एकदम अच्छे तरीके से रिकॉर्ड हो पाएगा। लेकिन आप 20 या 25 फीट से आगे जाओगे तो उसके अंदर जो है आपका वॉइस थोड़ा बहुत ब्रेक हो सकता है, या तो आपका जो वॉइस है ये रिकॉर्ड ही ना हो, ऐसा भी हो सकता है। तो अगर आपको डिस्टेंस में यूज करना है तो आप इसे पंद्रह या बीस फीट तक यूज कर सकते हो। तो मुझे आप सभी लोगों की तरफ से जितने भी हाईली क्वेश्चन लग रहे थे मैंने उन सभी क्वेश्चन को यहाँ पे जो है सोल्व करने का ट्राई किया है। और अगर फिर भी आपको इसे यूज करने में कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप जो है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आप इस माइक को परचेस करना चाहते हो तो इसकी लिंक जो है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, वहां से जो इसे परचेस करके मंगा सकते हैं।
चल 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 चल। गाड़ी स्टार्ट कर।
और मेरी ये वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत भी हेल्पफुल रही हो तो इसे लाइक कर सकते हैं। और अगर आप मेरी चैनल पे पहली बार आए हो तो ऐसे ही टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए मेरी चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने फिर से नेक्स्ट एक नए टेक रिलेटेड वीडियोस के साथ।